हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से gas welding Technique के बारे में पढ़ेंगे। So as we know, gas welding technique is classified into two categories. First one is leftward welding technique and second one is rightward welding technique. So इस वीडियो में हम लोग केवल और केवल लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक के बारे में पढ़ेंगे कि लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक क्या होता है, उसे कैसे करते हैं, उसके बाद लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक में एज प्रिपरेशन कैसे, एज प्रिपरेशन क्या होता है और उसका एप्लीकेशन कहाँ, यानी कि किस मेटल को वेल्डिंग हम लोग लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक से करेंगे दोस्तों। तो ये सब पॉइंट्स हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और इस, सबसे पहले हम लोग लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ leftward welding technique, leftward welding technique. दोस्तों इसको, इसको, इसको हम लोग लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक को हम लोग एक अनदर नेम से भी जानते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं फोर हैंड, फोर हैंड और forward, forward welding technique. So we can see, we can say leftward welding technique is also known as forehand and forward welding technique. तो अगर कहीं पे लिखा रहे कि फॉरवर्ड वेल्डिंग टेक्निक या फिर फोर हैंड वेल्डिंग टेक्निक, तो आप लोगों को बिल्कुल भी घबराना नहीं है, वो लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक के ही बारे में बात करना चाहता है अगर कहीं पे लिखा हुआ है या फिर कोई बोल रहा है आपसे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ये लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक या फिर फोर हैंड और फॉरवर्ड वेल्डिंग टेक्निक होता क्या है। तो सबसे पहले हम लोग इस नाम को समझने की कोशिश करते हैं, leftward welding technique. So what is the meaning of leftward? So leftward is nothing. इसमें क्या होता है कि देखिए ये एक डायग्राम है, इसमें लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक में क्या होता है कि सबसे पहले आप लोग इस डायग्राम को समझिए। ये पीस वन है, ये पीस टू है, इसको हम लोग वेल्डिंग करेंगे। ये आपका, इसको हम लोग बोलेंगे नोजल है और ये हमारा फिलर रॉड है, ये वाला दोस्तों, ये वाला हो गया। अभी इसमें हम लोग क्या बोलेंगे, ये वाला जो पॉइंट है यहाँ पे, इसको हम लोग, ये हमारा राइट हैंड है और ये हमारा लेफ्ट हैंड है। ये आप लोगों को पता चल रहा होगा कि इस साइड को हम लोग क्या बोलेंगे, राइट हैंड बोलेंगे, इस साइड को क्या बोलेंगे, लेफ्ट हैंड बोलेंगे। इसी तरह से यहाँ पे क्या होगा, राइट हैंड होगा और यहाँ पे लेफ्ट हैंड होगा।
दोस्तों लेफ्ट हैंड या फिर सॉरी लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक में क्या करते हैं कि हम लोग welding right hand right right hand side से स्टार्ट करते हैं और लेफ्ट पे खत्म कर देते हैं। याद रखना इसमें कि वेल्डिंग हम लोग राइट हैंड साइड से स्टार्ट करेंगे और कहाँ पे खत्म करेंगे, लेफ्ट पे खत्म करेंगे। इस तरह के वेल्डिंग प्रोसेस को हम लोग लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक कहते हैं। राइटवर्ड से स्टार्ट कर रहे हैं, यहाँ से वेल्डिंग स्टार्ट होता गया, ऐसे ऐसे वेल्डिंग होता रहेगा, ऐसे होता रहेगा, ऐसे। तो ये कहाँ से जा रहा है, राइट से स्टार्ट हुआ, लेफ्ट पे जाके खत्म होगा, यहाँ पे एंड हो जाएगा। तो इसी इसी वजह से इसको लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक कहते हैं। इसको याद करने का सिंपल सा तरीका है लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक, यानी कि वेल्डिंग जो आपका जो समाप्त होगा, वेल्डिंग का जो एंडिंग पॉइंट होगा वो लेफ्ट हैंड साइड होगा दोस्तों, ऐसे याद करते हैं। तो आप लोगों को मैं एक बार फिर से बोल देता हूं कि वह वेल्डिंग टेक्निक जिसमें वेल्डिंग राइट हैंड साइड से स्टार्ट होता है और एंड लेफ्ट पे होता है, उस त, इस तरह के टेक्निक को लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक कहते हैं। अब इसको फोरहैंड और फॉरवर्ड क्यों कहते हैं दोस्तों? लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक में क्या होता है कि जो ये देखिए यहां पे ये फ्लेम है, ये क्या है आपका फ्लेम है, फ्लेम है। अब इसमें क्या होता है कि जो फ्लेम है वो डायरेक्ट फिलर रोड के ऊपर जाता है और फिलर रोड को आ, मेल्ट करता है, फ्यूज करता है, और फ्यूज करने के बाद वो क्या करता है कि वेल्ड बीड बनाता है दोस्तों। डायरेक्ट जो इस इस टेक्निक में जो फ्लेम का जो टेम्परेचर है डायरेक्ट वर्क पीस पे नहीं जाता है, सबसे पहले वो कहाँ जाता है, इस फिलर रॉड पे जाएगा। फिलर रॉड को फिर मेल्ट करेगा और मेल्ट करने के बाद टेम्परेचर क्या होगा कि बेस मेटल पे डिस्ट्रीब्यूट होगा दोस्तों। तो इसमें क्या होता है कि जो हमारा नोजल है वो किसको फॉलो कर रहा है, वो फिलर रॉड को फॉलो कर रहा है दोस्तों, यानी कि वो फिलर रॉड को फॉलो कर रहा है और इसमें वेल्ड बीड पीछे पीछे रह रहा है। ये वेल्ड बीड क्या है कि पीछे साइड में है और ये जो फ्लेम है हमारा आगे की तरफ दिख रहा है, फ्लेम हमारे आगे की तरफ है, इसी वजह से इसको फोरहैंड या फिर फॉरवर्ड वेल्डिंग टेक्निक भी कहते हैं। तो इसको इसमें एक चीज और है कि इसमें जो होगा, अब इस चीज में लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक या फिर फोरहैंड और फॉरवर्ड वेल्डिंग टेक्निक में हम लोग को एंगल देखना रहता है। इसमें हम लोग देखते हैं जो ब्लो पाइप या फिर नोजल का एंगल आपका पाइप एंगल और दूसरा फिलर रॉड एंगल।
दोस्तों ब्लो पाइप का जो एंगल होगा, यहाँ पे देखिए, ये मैंने यहाँ पे बना के रखा है, ये जो एंगल होगा ब्लो पाइप का, ये ब्लो पाइप का नोजल है, इसका जो एंगल होगा वो 60 टू 70 डिग्री होगा। 60 टू 70 डिग्री, यहाँ मैं लिख देता हूँ 60 टू 70 डिग्री, 60 से 70 डिग्री के एंगल पे हम लोग जब लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक में वेल्डिंग करेंगे तो अपने ब्लो पाइप को सिक्सटी टू सेवेंटी डिग्री हम लोग टिल्ड रखेंगे। साथ ही साथ जो हमारा फिलर रॉड होगा वो 30 डिग्री से 40 डिग्री तक टिल्ड रहेगा, यानी कि 30 डिग्री से 40 डिग्री तक इसको भी हम लोग टिल्ड रखेंगे। तो ये एंगल हो गया। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ साठ सत्तर डिग्री एंगल हो गया और ये हो गया 30 डिग्री से 40 डिग्री। तो ये इसमें इंपॉर्टेंट है। इसमें भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि फ्लेम जो हमारा नोजल है वो किसको फॉलो कर रहा है, फिलर रॉड को फॉलो कर रहा है दोस्तों। तो ये होता है लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक। अब आते हैं इसके लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक में। तो हम लोग समझ गए कि लेफ्टवर्ड वेल्डिंग क्या क्या होता है। लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक में इसको मैं एक बार समराइज कर देता हूं कि ऐसी वेल्डिंग टेक्निक जिसमें वेल्डर वेल्डिंग राइट हैंड से स्टार्ट करता है और लेफ्ट पे ले जाके खत्म करता है, इस प्रकार की टेक्निक को लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक कहते हैं। लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक में ब्लो पाइप का एंगल 60 से 70 डिग्री होता है, जबकि फिलर रॉड का एंगल 30 से 40 डिग्री होता है। साथ ही इसमें नोजल जो है वो फिलर रॉड को फॉलो करता है, यानी कि फिलर रॉड आगे आगे रहता है, नोजल उसके पीछे पीछे चलता रहता है दोस्तों, ऐसे ये। तो ये हो गया हमारा लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक। अब इसका जो यूज है, इसका यूज हम लोग अप टू फाइव मिलीमीटर, इसको मैं लिख देता हूं, it is used for up to five millimetre thick metal. इसका उपयोग हम लोग केवल पांच मिलीमीटर तक के ही मोटे मेटल को वेल्डिंग करने के लिए ही करते हैं। इससे ज्यादा अगर पांच मिलीमीटर से ज्यादा मेटल थिक हो तो उस स्थिति में हम लोग लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक का यूज नहीं करते हैं। ये बहुत ही आ, सबसे ज्यादा यूज कर आ, Gas welding में सबसे ज्यादा यूज इसी टेक्निक का होता है, लेफ्टवर्ड वेल्डिंग टेक्निक का दोस्तों, पांच मिलीमीटर तक के लिए। ओके, तो अब इसमें देख लेते हैं कि एज प्रिपरेशन हम लोग कैसे करते हैं दोस्तों। सो ये देखिए एज प्रिपरेशन मैंने यहाँ पे लिख रखा है, edge preparation for leftward welding technique. तो एज प्रिपरेशन कैसे करते हैं, इसमें क्या होता है कि अलग-अलग थिकनेस के लिए अलग-अलग एज प्रिपरेशन होता है। मैं यहाँ पे ग्रूव वेल्ड की बात करूंगा, ग्रूव वेल्ड के लिए अगर मान लीजिए कि हमारे पास मेटल की थिकनेस 1.5 मिलीमीटर हो तो उस स्थिति में क्या करेंगे, अगर 1.5 मिलीमीटर थिन सीट हो तो उस स्थिति में हम लोग जो बनाएँगे वेल्ड ज्वाइंट वो होगा flange butt, flange butt without root gap, यानी कि बिना रूट गैप का हम लोग फ्लेंज बट करेंगे। तो अब फ्लेंज बट कैसे होता है दोस्तों, तो फ्लेंज बट आप लोगों को मैं दिखा देता हूं। फ्लेंज बट कुछ इस तरह से होगा, ये हुआ, ये आपका फ्लेंज बट हो गया। यहाँ से थिकनेस जो होगा वो अप टू 1.5 मिलीमीटर, यानी कि अगर मेटल का थिकनेस 1.5 मिलीमीटर हो तो हम लोग ग्रूव वेल्डिंग में ऐसे ज्वाइंट करेंगे। फ्लेंज बट इसको बोलते हैं, विदाउट रूट गैप। देखिए रूट गैप नहीं है। अगर मान लीजिए कि थिकनेस ज़्यादा हो, वर्क पीस का थिकनेस आपका डेढ़ मिलीमीटर से ज़्यादा हो, तो उस स्थिति में क्या होगा, तो उस स्थिति में दोस्तों हम लोग रूट गैप देंगे, फ्लेंज ही रहेगा, फ्लेंज ही रहेगा, फ्लेंज बट ही रहेगा, लेकिन रूट गैप दे देंगे। तो यहाँ पे इस स्थिति में जो बनेगा वो बनेगा flange butt with 1.5 millimetre root gap, root gap. यानी कि अगर मान लीजिए मेटल का थिकनेस डेढ़ से दो मिलीमीटर के बीच हो, डेढ़ से दो मिलीमीटर थिक हमारा सीट हो, थिन सीट हो, तो उस स्थिति में हम लोग क्या करेंगे कि फ्लेंज बट बनाएंगे ज्वाइंट, लेकिन रूट गैप दे देंगे। तो रूट गैप देंगे तो इसका डायग्राम ऐसे बन जाएगा, यहां से ऐसे, ये यहां से ये रूट गैप हो गया, गैप 1.5 मिलीमीटर, और ये जो थिकनेस है ये है आपका 1.5 टू 2 मिलीमीटर थिक। ओके दोस्तों, यानी कि जैसे जैसे हमारा सीट मेटल का थिकनेस बढ़ेगा वैसे वैसे एज का प्रिपरेशन बढ़ते, मतलब कि चेंज होते जाएगा। जब बहुत थिन था तो उस स्थिति में हमने फ्लेंज बट ज्वाइंट किया, लेकिन रूट गैप नहीं दिया। लेकिन जैसे ही थोड़ा सा मोटा हुआ हमने क्या किया कि फ्लेंज ज्वाइंट ही किया लेकिन रूट गैप दे दिया। तो अब क्या हुआ, रूट गैप में क्या होगा कि हमारा मजबूती बढ़ जाएगा, स्ट्रेंथ ज्वाइंट्स का बढ़ जाता है दोस्तों। अगर मान लीजिए कि मेटल का थिकनेस 2 से 3 मिलीमीटर, दो से तीन मिलीमीटर का हो, तो उस स्थिति में क्या करेंगे दोस्तों, इस स्थिति में हम लोग क्या करेंगे, स्क्वायर बट ज्वाइंट करेंगे, स्क्वायर बट ज्वाइंट। अगर हमारा, हमारे पास मेटल की थिकनेस दो से तीन मिलीमीटर की हो तो हम लोग square butt joint with root gap, okay दोस्तों, विथ रूट गैप, ऐसे square butt joint with root gap, root gap के साथ हम लोग स्क्वायर बट ज्वाइंट करेंगे। तो ये भी, ये भी जो हमारा रूट गैप रहेगा वो आर रूट गैप कितना रहेगा, 1.5 मिलीमीटर। ये हमारा थिकनेस हो जाएगा two to three millimetre thickness. तो जैसे जैसे मेटल का थिकनेस बढ़ रहा है वैसे वैसे एज के प्रिपरेशन में भी और हम लोग चेंजिंग ला रहे हैं। अगर मान लीजिए थिकनेस जो है हमारा चार से पाँच मिलीमीटर हो, यानी four to five millimetre thick कोई मेटल हो या फिर, तो उस स्थिति में क्या करेंगे, उस स्थिति में दोस्तों एज का जो प्रिपरेशन होगा वो सिंगल भी रहेगा, इस तरह से रहेगा कुछ सिंगल भी रूट गैप के साथ, ऐसा जो हम लोग बीट बनाएँगे वो ऐसे बीट बनेगा, ऐसे वेल्डिंग करेंगे। तो यहाँ पे रूट गैप हो जाएगा, मैं आर लिख देता हूँ, आर 1.5 मिलीमीटर, और ये जो एंगल है इंक्लूडेड एंगल जो बनेगा इसका, ये जो एंगल इंक्लूडेड एंगल वो 80 डिग्री का बनेगा, 80 डिग्री है ना। यानी कि एक पीस, अगर सिंगल पीस की बात करते हैं तो इसका बेवल एंगल जो बनेगा वो कितना बनेगा, 40 डिग्री, 40 डिग्री। ओके दोस्तों, तो इस तरह से आप देख, आपने देखा कि जैसे जैसे मेटल का थिकनेस बढ़ा वैसे वैसे एज का प्रिपरेशन भी अलग-अलग मेथड से होता गया। अगर थिन मेटल था तो हमने फ्लेंज बट ज्वाइंट किया बिना रूट गैप का। जैसे ही थोड़ा सा मेटल थिक, थिक हुआ तो हमने फ्लेंज में ही, फ्लेंज बट ही किया लेकिन रूट गैप रख दिया जिससे स्ट्रेंथ हमारा बढ़ जाए। उसके बाद और थोड़ा सा मेटल मोटा हुआ तो हमने स्क्वायर बट ज्वाइंट कर दिया, थिन नहीं किया, फ्लेंज नहीं किया, स्क्वायर बट ज्वाइंट कर दिया। उसके बाद और थोड़ा सा मेटल ज़्यादा थिक हो गया तो हमने क्या किया कि वहाँ पे एज प्रिपरेशन किया और सिंगल भी बना दिया दोस्तों। तो इस तरह से अलग-अलग थिकनेस के लिए अलग-अलग एज प्रिपरेशन किया जाता है, चाहे वो gas welding हो चाहे वो आर्क वेल्डिंग हो।
या फिर अदर कोई वेल्डिंग प्रोसेस हो जिसमें थिकनेस अगर वेरी करता है तो उस स्थिति में एज प्रिपरेशन करना बहुत ज़रूरी रहता है दोस्तों। फाइव मिलीमीटर। ओके दोस्तों, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और इसका यूज वीडियो को एंड करने से पहले मैं एक बार बता देता हूं कि इसका यूज हम लोग ज़्यादातर सीट मेटल को ही वेल्डिंग करने में करते हैं, यानी कि अप टू फाइव मिलीमीटर ही हम लोग वेल्डिंग करते हैं। जैसे ही पाँच मिलीमीटर से ज़्यादा हमारे पास थिकनेस होता है, हम लोग लेफ्टवर्ड की जगह राइटवर्ड वेल्डिंग टेक्निक का यूज करते हैं। तो अभी इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ and thank you for watching this video.